राज्य में चर्चा का विषय बने पूर्व विधायक सुनील केदार की जमानत पर आज निचली अदालत ने फैसला सुनाया, जहां केदार समेत सभी आरोपियों की जमानत याचिका नामंजूर कर दी गई है, जिससे सियासी परिप्रेक्ष्य में चर्चाएं तेज होने की संभावना है।
ज्ञात हो कि 2002 में nagpur मध्यवर्ती बैंक में 150 करोड़ का घोटाला हुआ था। घोटाले के समय सुनील केदार बैंक के अध्यक्ष थे, जिसकी बिना पर अदालत ने 2023 दिसंबर को मामले पर फैसला सुनाते हुए केदार सहित छह लोगों को दोषी करार दिया, जहां उन्हें पाँच साल की सजा सुनाई गई। वह तीन को बरी कर दिया गया। इसी के साथ अदालत ने सभी दोषियों पर साढ़े बारह लाख का जुर्माना लगाया। वहीं दोषी करार होने के बाद केदार की विधानसभा सदस्यता रद्द की, जिसके बाद केदार पक्ष द्वारा जमानत याचिका दर्ज की गई थी, जिस पर मंगलवार की सुनवाई हुई। बहस के दौरान दोनों पक्षों ने अपनी अपनी दलीलें दी। वहीं दोनों पक्षों की बातें सुनने के बाद अदालत ने अपना फैसला सुरक्षित रख लिया। आज अतिरिक्त सत्र न्यायाधीश द्वारा सुनील केदार एवं छह अन्य दोषियों की जमानत याचिका नामंजूर कर दी गई, जिससे यकीनन राज्य की सियासत में चर्चाओं का घमासान तेज होगा, जिससे यह देखना रोचक रहेगा कि न्यायालय के फैसले के बाद राज्य में किस प्रकार की स्थिति प्रतीत होती है।
उसमें उन्होंने अपने अपील में जामीन मांगा था और अपने सेंटेंस को सस्पेंड करने की उनकी एक एप्लीकेशन विनती थी और उनका कन्विक्शन जो है उसके ऊपर स्टे का उनका एक प्रेयर थी, पर कोर्ट ने तीनों को नामंजूर कर दिया है। कोर्ट ने अपने निकाल में ये कहा है कि ये इसमें गरीब लोगों का, गरीब जो शेतकरी लोग हैं उनका पैसा इन्वॉल्व था और इसमें एक सौ तिरपन करोड़ 20 साल पहले इसमें अमाउंट इन्वॉल्व था, तो ये गरीबों का पैसा है। अगर इनको इस समय बेल पे छोड़ा जाए तो ये एक समाज में अच्छा मैसेज नहीं जाएगा। इसलिए कोर्ट ने अपने ऑब्जर्वेशन में ये बातें नमूद करते हुए उनकी बेल अर्जी और उनका सस्पेंशन सभी बातें नामंजूर की है।
BCN news के लिए मनीष टेमरे।